Hello everyone, hi, कैसे हैं आप सभी लोग। आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बढ़िया होंगे और सबकी तैयारी जो है वो बहुत अच्छी चल रही होगी। किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी। चलो आओ चलते हैं आज के current affairs पे और देखते हैं। आज जो है अठारह तारीख है एंड अठारह तारीख को we generally observe International Day for Countering Hate Speech and Sustainable Gastronomy Day. ठीक है, दो डेज होते हैं, International Day for Countering Hate Speech and Sustainable Gastronomy Day. ठीक, आगे चलते हैं और देखते हैं क्वेश्चन। देखो, पहला क्वेश्चन है कि कौन सी आ, ऐसी फिनटेक फर्म है, ठीक है, जिसने कोलैबोरेट किया है राइड हेलिंग प्लेटफॉर्म पिकमी के साथ। पिकमी पिकमी एक आप राइड बुक कर सकते हैं, आप पार्सल बुक कर सकते हैं, जैसे हमारे यहाँ पे आप ओला उबर ये सब बुक करते हैं ना, ठीक है, आप राइड भी बुक कर देते हैं, आप पार्सल कोरियर भी बुक कर देते हैं। तो इसी तरह जो श्रीलंका बेस्ड है वो है पिकमी, ठीक है, and they have basically collaborated with PhonePe. इन्होंने फ़ोनपे के साथ कोलैबोरेट किया है to enable U P I based payments for Indian travellers. जो भी भारतीय ट्रैवलर्स हैं श्रीलंका में, उनके लिए ये पिकमी ने बेसिकली फ़ोनपे के साथ कोलैबोरेट किया है ताकि जो भारतीय ट्रैवलर्स हैं वो फ़ोनपे की मदद से जो भी पेमेंट्स हैं वो कर सकें पिकमी के डायरेक्ट उनके लाइक पोर्टल पे। ठीक है, हेडक्वार्टर्स अगर बोलोगे फ़ोनपे का तो इनका बेंगलुरु कर्नाटका में हेडक्वार्टर है। समीर निगम जो है फाउंडर एंड सी ई ओ है। ठीक, आगे चलते हैं। Government of Rajasthan has recently allocated dash crore for the development of Maharana Pratap tourist circuit. देखो, महाराणा प्रताप टूरिस्ट सर्किट के लिए ना सौ करोड़ रुपए जो है वो एलोकेट करे हैं। भजन लाल शर्मा जी चीफ मिनिस्टर हैं राजस्थान के, इन्होंने अनाउंस किया है कि जो गवर्नमेंट है वो डेवलप करेगी Maharana Maharana Pratap tourist circuit and उसकी जो टोटल इन्वेस्टमेंट होगी वो सौ करोड़ की होगी। ये इन्वेस्टमेंट जो है महाराणा प्रताप जयंती के अवसर पर उदयपुर में की गई थी। उनका फोर एटी फोर्थ जो बर्थडे है उस टाइम पे नौ तारीख के आसपास I think ये करी गई थी। एंड अंडर the project जो राजस्थान टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन है, they will develop museum and basic amenities जो टूरिस्ट के लिए, लाइक कनेक्टिविटी एंड ऑल, जो टूरिस्ट के लिए uh, जो टूरिस्ट को और बढ़ाए, बेहतर करे। ठीक है, Mewar complex circuit was launched by Rajasthan government in two thousand and five. दो हज़ार पाँच में जो है मेवाड़ कॉम्प्लेक्स बना था। ठीक है, राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया था with the financial assistance of जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने लाइक फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की थी फॉर that. Two phases में महाराणा कॉम्प्लेक्स जो है वो कंप्लीट होगा एंड हुआ है, एंड थर्ड फेज जो है वो अभी it has been renamed as Maharana Pratap tourist circuit.
आगे चलते हैं, which in the container port performance index C P P I twenty twenty three what is the rank of Visakhapatnam port? तो विशाखापट्टनम पोर्ट जो है वो उन्नीसवीं रैंक पे है in the container port performance index twenty twenty three. And World Bank और S and P global market intelligence ने डेवलप किया है fourth edition of C P P I twenty twenty three. And जो इंडेक्स रेट है, index basically rates the effectiveness of container port around the world, mainly looking at how the how long the ship stay in the port. ठीक है, कितने टाइम तक उनका ड्यूरेशन है एंड ऑल पोर्ट्स का, और उस हिसाब से जो है वो रेटिंग होती है। The index is an important standard in uh, maritime business because uh, it shows how productive and how well run the ports are. Mundra port जो है गुजरात में, it is run by Adani Ports and special जो है इकोनॉमिक जोन लिमिटेड की जो रैंक है वो सत्ताईस है। टोटल बारह पोर्ट हैं जो फीचर करे गए हैं इस लिस्ट में, ठीक है। एंड यांगचैन पोर्ट जो चाइना का है and Salalah, port of Salalah जो ओमान का है वो वन और टू पोजीशन पे उसको रखा गया है, चाइना वाले को फर्स्ट पे एंड ओमान वाले को सेकंड पे। फोर्थ एडिशन जो है ये, इसको आप बिगेस्ट आप बोल सकते हो the one because it contains the data set ever, that is like the biggest data set ever, that is more than one lakh eighty two thousand uh, vessel calls, and uh, it is uh, like you can say that uh, this is the biggest one. And headquarters की बात करें इसके तो it is in Washington D C, ठीक है। अजय बांगा जो है वो प्रेसिडेंट है वर्ल्ड बैंक के, ठीक। आगे चलते हैं, which entity has named the twenty twenty four Databricks retail and C P G partner of the year? तो ट्रिडेंस को जो है twenty twenty four Databricks retail and C P G partner of the year के नाम से बेसिकली अभी ट्रिडेंस जो है एक global data science and A I solution company है, ठीक है। And it has been selected over the around two thousand five hundred consulting and system integrator partners for this award, reflecting the company's exceptional expertise in leveraging the Databricks data intelligence platform to deliver unmatched value to the retailers and C P G companies. Tredence and Databricks have together solved last mile analytics and A I challenges for eight of the world's top ten retailers and eight of the top ten C P Gs firm. आगे चलते हैं, name the Indian personality who has been selected for the twenty twenty four Oscar Academy Golden Gold Rising Program. Oscar Academy Gold Rise Program के लिए नेत्रा गुरुराज को जो है ये बेसिकली सेलेक्ट हुए हैं। नेत्रा गुरुराज सिनेमाटोग्राफर हैं, बेंगलुरु से हैं and prestigious Oscar Academy Gold Rising Program के लिए the person has been selected and this honour places Her among the sorry uh, it places her among the most promising young filmmakers, cinematographer globally, and this is a potential achievement. Currently, uh, like she is based in uh, Los Angeles and has uh, diversified portfolios. This includes uh, many things like short films, feature films, documentary, music videos and many more. ठीक है, अगर Oscar Academy Gold Rising Program की बात करोगे तो दो मंथ की इंटर्नशिप है that is hosted by Academy in Hollywood, Los Angeles, and it offer students and recent film जो अभी स्कूल ग्रेजुएट्स हुए होते हैं उनको एक यूनिक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है ताकि वो अपनी जो प्रोफेशनल स्किल्स हैं, जो अपना नेटवर्क बेसिकली अपना नेटवर्क बढ़ा सकें, अपनी स्किल्स डेवलप कर सकें, दिखा सकें, राइट। चलो आगे चलते हैं। Who has been appointed as a president of Cellular Operators Association of India? तो अभिजीत किशोर जो हैं वो प्रेसिडेंट अभी घोषित हुए हैं किसके? Cellular Operators Association of India के। एंड राहुल वत्स जो हैं वो चीफ रेगुलेटरी ऑफिसर जो भारती एयरटेल के थे वो अपॉइंट हुए हैं as the vice president of the Cellular Operator Association of India. तो vice president Rahul Vats, president Abhijit Kishore. Establish कब हुआ? नाइनटीन नाइंटी फाइव में। Cellular Operator Association of India headquarters का है नई दिल्ली में। डायरेक्टर जनरल कौन है? Lieutenant general doctor S P Kochhar. आगे चलते हैं। जून में मोहन चरण मांझी बन गए थे, बन चुके हैं already new C M of Orissa. Orissa में जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसकी कितनी सीट्स हैं? तो उड़ीसा में जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसकी एक सौ तैंतालीस सीट्स हैं, ठीक है। एंड मोहन चरण मांझी आप जानते हैं, he is the first B J P chief minister of Odisha and he is now the chief minister of Odisha. दो डेप्यूटी मिनिस्टर हैं, कनकवर्धन सिंह देव एंड प्रवती परिदा, और बाकी भी तेरह जो मिनिस्टर हैं उन्होंने शपथ ली। गवर्नर रघुबीर दास हैं जिन्होंने शपथ दिलाई, ठीक है। एक सौ सैंतालीस जो सीट्स हैं वो उड़ीसा में है, ठीक है, लेजिस्लेटिव असेंबली की। आगे चलते हैं। जून में दो अभी दो दिन का कॉन्फ्रेंस हुआ है ऑन दिल्ली में ही, ठीक है, of relief commissioner secretariat and state disaster response force, civil defence, home guard and fire services of state that is held in New Delhi. As I have already told you, the principal secretary to the Prime Minister of India, जो पी के मिश्रा जी हैं, they have chaired the valediction uh, sessions and uh, two-day conference was attended by more than three hundred delegates from uh, state government, U Ts, ministers, department, organization of uh, central government, right? And this two-day conference, various sessions were organized and expert delve upon subjects like early warning, post-disaster loss assessment, Roles of uh, disaster response forces, coastal hazards, satellite based early warning on tsunami, storm, uh, storm surges and cyclone, et cetera. Ministry of Home Affairs have organized the annual conference on uh, this to basically review the preparedness for dealing uh, with any kind of natural disaster. N D R F है, उन्होंने ऑर्गेनाइज किया capacity building conference for the the state disaster response forces, civil defenses and civil defense and uh, home guard and the fire services of the states and U T. आगे चलते हैं। When was the Nasha Mukti Bharat Pakhwada observed by Narcotics Bureau Control Bureau? N C B के द्वारा नशा मुक्त भारत पखवाड़ा जो है अभी बारह से छब्बीस जून तक ऑर्गेनाइज होगा। सी आंसर है, ठीक है, बारह से छब्बीस जून तक to mark the International Day Against the Drug Abuse and Illicit Trafficking. This aims uh, of the aims of the observance is to create awareness, ठीक है, ड्रग्स uh, जो के इल इफेक्ट हैं उसके खिलाफ लाइक uh, उसके बारे में अवेयरनेस फैलाना is the main thing, right. And the second main and the most important thing is कि जो आपका घर है वो नशे से मुक्त हो, it is like much important. तो आपका घर मतलब आपका देश, ठीक है। एन सी बी की बात करें, सत्रह I think March nineteen eighty six में they have been constituted, New Delhi में हेडक्वार्टर है एंड सत्यनारायण प्रधान हैं जो इसके डायरेक्टर जनरल हैं। आगे चलते हैं, इनमें से हमें जो है स्टेटमेंट पढ़नी है और देखो करेक्ट वन बताना है। स्टेटमेंट जो रिगार्डिंग है वो है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के। तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में बेसिकली ओवरऑल जो गैप स्कोर है एक सौ छियालीस कंट्रीज़ का वो अड़सठ पॉइंट पाँच है, ये बात ठीक है। स्वीडन ने टॉप किया है, स्वीडन ने टॉप नहीं किया, आयरलैंड है, ठीक है, सेकंड तो गलत है। इंडिया की पोजीशन स्लिप हुई है, दो पोजीशन स्लिप हुई है, एक सौ उनतीस पोजीशन पे, ये बात भी ठीक है, यानी कि फर्स्ट और थर्ड ही सही है, यानी कि जो फोर आंसर है वो सही होगा, ठीक है। आइसलैंड है, आइसलैंड ने जो है टॉप किया है, ना कि स्वीडन ने, ठीक है। जो ओवरऑल एक सौ छियालीस कंट्री है उनका जो स्कोर है वो ठीक बताया हुआ है, ठीक है। उज़्बेकिस्तान और सूडान जो हैं वो पहले टाइम इंक्लूड हुए हैं। गुआना ने अभी return like they have been included, Guyana have been included recently. Second position Finland की और नॉर्वे की है, थर्ड पोजीशन जो है वो न्यूजीलैंड की है। सूडान, पाकिस्तान और चड जो है तीन बॉटम कंट्रीज में है। इंडिया की पोजीशन स्लिप हुई है, वन ट्वेंटी नाइन्थ पे आया है इस बार इंडिया। एंड एशिया की बात करें तो इंडिया रैंक फिफ्थ और उसके बाद है बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, भूटान, पाकिस्तान जो है वो लास्ट पे है। इंडिया ओवरऑल जेंडर गैप जो है वो sixty four point one percent का है and this has been like this has taken a decline, right, in twenty twenty three, right. And while India's economy uh, parity scores has been improved, it uh, needs to increase by six point two percent.
to return uh, to its level that is in twenty twelve, ठीक है, of forty six percent. Global gender index की बात करें, it was first introduced by World Economic Forum in दो हज़ार छह, basically to just benchmark the progress gender parity across the four dimensions. Four dimensions कौन से हैं? Economic opportunity, education, health and leadership. ये चार डायमेंशंस हैं, right. So this was it from today's session. I hope you guys would have liked the session. पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much.